वेलकब बैकिनमाई टेटर दोस्तो मैं हुआ कास्पेंडर आप देख रहे हैं यूनिक सिविल आने में के और साल फियुनिक दोस्तो आप सब कई देट सारे वारसेट ग्रूप में ये शेर करते हो कि मैं ये लیपटॉप लूँ किना लूँ ये लेटॉप लूँ किना लू बड़े कन्फ्यूज रहते हो कभी लोग मुझे भी questions करते हैं, sir कौन सा laptop लो, अचानक से मैं उनको कैसे बता सकता हूँ, जब तक कोई research नहीं होगा laptop पे, मैं ऐसे तो आपको इपता मैं कभी भी answer, ऐसे नहीं देता हूँ, time लेता हूँ, proper देखता हूँ, कि इसके लिए कौन सा रहेगा, तो सबसे इंपोर् लोन लेना पड़े, या फिर EMI मिलेना पड़े, तो ऐसे लोगों मैं साथ problem देखा है, मैंने कि, EMI पिले ही लिए और वो भर रहे, अब बनलो, अगर आपकी सली 10-12,000 रुपे है, और आपकी पास 3 हर EMI कर जाएगी, प्रॉलम नहीं हो गया, इतना पैसे अभी मत invest करो, as a student, अगर आपको, अगर आप professional हो, तो नो डाउट, अभी मैं खुद भी लगवाट 1.500 रुपे के laptop लेने वाला हूँ, मेरी कोशिस ही है कि मैं laptop नहीं PC लूँ, क्योंकि मुझे पता है कि, अगर 1.500 रुपे में PC में लगा दूँगा, तो बहुत high configurations मुझे मिल जाएंगे, मेरे Adobe Premiere Pro, Lumion, जो बड़े-बड़े high graphics साले software रहता, बहुत अच्छे से चलाएंगे उसके दर, तो मैं बहुत दिन से उसको configuration देख रहा हूँ, बट अभी मेरा थोड़ा room safety हो रहा है, इसके वज़े से मैं नहीं ले रहा हूँ, तो मैं आपको भूला चाहूँगा, कि अगर आप professional ह मैं, means already आप job कर रहे हो, अच्छी job कर रहे हो, आपको date 20000 रुपे invest करने में कोई problem नहीं, तब आप सीधे लगाओ 10000000 रुपे, अच्छे से लो, लेकिन अगर आप student हो तो मैं यह prefer नहीं करता हूँ, कई लोग बोलते हैं यार ले ले ओ, ऐसा ऐसा, नहीं, अगर आप student है, त अगर दे रहा है 80,000 रुपे में, और वही चीज आसूस या फिर लिनोबो आपको दे रहा 30 से 35 रुपे में, तो मैं आपको वोलूँगा, कि student होने के नाते, आपको आसूस और लिनोबो पे जाना चाहिए, न कि डेल पे, मैं डेल की बुराहीं नहीं कर रहा हूँ, डेल is very good HP is very good, बट यार मेरे को अभी configuration चाहिए, मिन्स जब सब्सक्राइब करना चाहिए, यही चीज होता है laptop में भी, आप मत जाओ अभी डेल पे, डेल पे जाना जब आपका लेबल आजाए, एपल लेना यारो, Apple में Mac, Pro अगर रहता है, वो सब लेना आप, लेकिन वो future में लो, अ अभी as a student, जो मैं आपको laptop prefer कर रहा हूँ, मैं आपको 30 से 40 के range में दिखाता हूँ, 40 से 50 के भी range में दिखाता हूँ, 50 से 60, 60 से 70, आप देख लो आपका जो budget है, उसके range में आप देख लो, कि कौन सा laptop आपके लिए अच्छा रहेगा, यह सारे laptop में जो देख रहा हूँ, मैंन configuration लगता है, और structure के लिए as such like stat pro, e tab, teclam थोड़ा सा लगता है, अब stat pro और e tab में बिल्कुल ज्यादा configuration की जुरूद नहीं पड़ती है, so आप देखो, अपने budget के according laptop लो, ऐसा ना हो कि आपको burden जाए, और मैं यही कहूँगा कि company के पीछे मत भागो, ब्राण के पीछे भाग मुझे लगता हो गलत था, यह time आएगा तो ले लेना, बट अभी आप देखो कि मेरा laptop में मुझे सीखने के लिए चाहिए, तो कम budget में कौन सा मिल सकता है, मैं वही laptop आपको दिखाने जा रहा हूँ, जो कम budget में मिल सकते है, तो चलिए देखते हैं उसको, और फिर आप decide करिएगा, कमेंट करिएगा, सरी वाला मुझे अच्छा लगा, मैं discussion box में सबके link देदूँगा, आप अपना सारे laptop देखिए, फिर समझेए, फिर review पढ़िए, मैं वही laptop को दिखाने है, जिनके review अच्छे है, फिर जब final हो जाए, तब आप laptop लीजे, तब आप invest करिए उसमे बोलाएगा कोई complaint नहीं है सर, और दूसरी चीजी है है इसके अंदर SSD है, hardics तो भी अच्छी चीजाए 4G RAM है, अभी यह unleable है, तो लेकिन जल्दी ही मिल जाएगा, क्योंकि आता रहता है बहुत जल्दी stock इसके खतम होते है, यह laptop है, और इसका सबसे चीजी हा, इसका review आपक structure की जितने softwares हैं सब बहुत ही बहतरीन चल जाते हैं इसके अंदर 4GB RAM है जिससे हमारा परियाप काम हो जाता है और हम लोग को access करने में easy होता है और जो इसके अलग-अलग ports हो गए रहा है ये सब भी काफी अच्छ है क्योंकि इसमें आपका complete work हो जाता है अब अगर आप थोड़ा सा ये तो structure के वर के लिए यानि stat pro और e-tap के लिए बट अगर आपका काम ऐसा है कि आप थोड़े heavy work करना चाहते हो और आपका budget भी थोड़ा सा अच्छा है तो मैं आपको gaming laptop के तरफ लेके चलूँगा क्योंकि gaming laptop का speed जो आता है gaming laptop में ये laptop काफी success है इसका जो star है 4.5 star इसका feedback है बहुत ही बहतरीन है प्लस जो use करने है आपने कई लगों use करने है ये level 48,000 का आ रहा है आता रहता है अभी इसमें अने level है ये भी क्योंकि इसकी selling बहुत जादा है जब आता है market में तुरंट गया भी हो जाता है तो ये काफी बहतरीन है इसमें अच्छी चीज़ क्या है इसमें 4G भी graphics card है सबसे अच्छी चीज़ है SSD hard X है जो कि आपके speed को बहुत जादा बढ़ा देता है ठीक है और window 10 है अच्छा है ये सब कुछ और जो इसमें जो configurations है ये configurations आप किसी भी gaming जैसे का आप 3ds Max यूज़ कर सकते हो इसके तो बहुत अच्छे तरीके से आप इसके तो Lumion यूज़ कर सकते हो rendering के software और ये HD का पूरा screen है इसका तो बहुत ही बहतरीन है तो मैं आपको ये बोलूँगा कि ये laptop अगर आपका 50 तक का budget है तो ये 48 का आजाएगा और इसमें आप बहुत अच्छा मैं इसमें बोलूँगा कि आप यही model चूज करना जैसे कि इसमें और model जैसे ये model ये model मैं नहीं prefer करूँगा क्यों क्यों क्योंकि इसमें इसका star feedback इसका कम है इसका जो configuration है वो भी देखके समझा रहा बहुत अच्छा है अगर अभी आने बहल है तो एक दो दिन वेट कर लिजएगा आएगा फिर आप लिजएगा इसके बाद अगर थोड़ासा budget आपका और अच्छा है तो मैं आपको यह prefer करूँगा यह laptop वो 48 का है यह अला 48 का है और यह आपका near about किने का है अभी जो price चल ला है 55 का चल ला है और यह भी laptop अच्छा है उससे थोड़ासा ज्यादा high configuration है इसके और अगर आपका budget allow करता है तो you can go for this also और यह आपका जो है इसमें आप देख सकते हैं आपे 8GB इसमें RAM है उसके अलावा जो hardix है hardix में 1TB hardix है और उसके बाद I think 500 है 250 SSD है जो कि आपके speed को बहुत जादा increase करता है कोई भी भाड़ी से भारी आप software यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर मिंस काफी वहत्री यह वाला भी laptop है और gaming laptop बहुत जादा success है तो इसका एक third और यह उससे भी अच्छा है यह तीनों laptop फिरहल तो बहुत अच्छा है अगर आपका budget 50 तक है तो मैं बोलूँगा यह ले लीज़े gaming laptop यह उसके लिए वो लाओं जो like 3ds max, rabbit, sketchup इन पर rendering का काम करने वाले हैं उनके लिए laptop successful जादा है और उसके बाद थोड़ा सौर budget है तो यह ले लीज़े और उससे भी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता लबाग 1000 का फर्क है तो अगर यह आप लेते हैं तो यह भी काफी बहत्रीन है सबसे बेटर तो फिराल यही है इसके जो प्रोसेजर उगर है सब कुछ बहुत अच्छे अच्छे और यह laptop में आप कितना भी heavy software आप चला सकते हैं तो मेरे recording यह तीसरा laptop है जो की बहुत ही बहत्रीन है और अगर आप काओगे कि कुछ लोगों का इसा रता है कि Asus के laptop अच्छे नहीं होते हैं मैं बहुत अच्छे laptop होते हैं कोई problem नहीं आती है फिर भी कई लोग बोलते हैं नहीं सर मुझे HP और Dell में जाना है तो यह configuration क्या है इससे भी कम configuration आपको यहाँ पे मिलेगा laptop बहुत अच्छा है यह जो यूज कर रहे हैं मेरे ही कई student है जो यूज कर रहे हैं तो मुझे अच्छे से पता है बहुत ही अच्छा laptop है बट इसका price होता है थोड़ा से जादा रहता है 61,000 है तो यह कोई professional है वो यूज करेगा तो उसके लिए मैं recommend करूँगा कि हाँ यार्तुम कर सकते हो अच्छा होता है मेरे पास एक laptop है ऐसा और क्या बलते 1 GB है इसके hardix है window 10 है और उसके बाद 8 GB आपका RAM है और क्या बलते i5 8 generation है जो कि सब कुछ बहुत अच्छा है लेकिन अगर आपका budget 60 के ऊपर है तब इस laptop को prefer करो और यह laptop का rating भी बहुत अच्छा है 4 star इसके ratings है और मलब की लबबबबग laptop बहुत अच्छा है इसमें कोई भी problem नहीं है और यह laptop तब यूज़ करना जब आपका budget अच्छा हो अदर्वाइस यह कर लो अगर आपका 55 के उपर अगर budget आ रहाती है 55 तक के लिए यह करो और अगर आपको like 450 के अंदर ही खतम करना है और gaming work करना है means render का काम अच्छे से करना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो 48 का और इससे भी कम budget है structure के software चलाने है और architecture के भी ऐसे नहीं कि बिल्ब बिल्कुल चलेगा नहीं आप proper सीख सकते हो और business purpose से कम यूज़ कर पाओगे क्योंकि speed उतनी अच्छी नहीं रहती है तो यह laptop यह आप यूज़ कर सकते हो structure के लिए तो परियाप देगे stat pro, e-tab, autocad के लिए enough है यह laptop तो आप देख लो इसमें से जो laptop आपको पसंद आ है वो करो, बट budget के according करना पता चला आप उसमें ज्यादा budget में जा रहा हो तो भी मजा नहीं आएगा क्योंकि इसमें आपका sufficient work हो जाएगा as a student, बहुत ज्यादा budget है तो यहाँ तक चले जाओ, professional हो तो यह इस पर को ले सकते हो और अच्छा लेना तो यह, मैं सबको यहाँ पर description box में सबका link दे दे रहा हूँ आपको देखना है कि मेरा budget किसमें है यह सारे जो laptop है, सब मैंने देखे हैं, सब मैंने use की हैं, मुझे कई कई दीन से recommend करने के लिए बोल रहा है थे और मैं बोलूँगा, student को brand पे नहीं जाना चाहिए, professional brand पे जाते हैं तो अच्छी बात है, और Asus में gaming के जो laptop है, बहुत success चलना है, इतना must चलता है यह laptop, कि means इस पर काम बैठते ही न, आपको काम करने का मना लक्सिश करने लगता है, क्योंकि मैंने चला है मैं यूज़ कर रहा हूँ, मैं यह यूज़ कर रहा हूँ, आप देख लो, अपने budget के recording purchase कर लो, और कोई problem रहा है, तो मुझे whatsapp content कर लेना, कि सार मैं यह कर रहा हूँ, या फिर laptop लेने के बाद कोई problem आती है, तो भी मैं यह से content कर लेना, फिरहाल यह जितने मैंने laptop बता है, यह सब मेरे recording सब भी proof है, कोई किसी में problem नहीं आएगा, और मैं जब तक क्या बलते review अच्छे नहीं रहते हैं, तब तो मैं prefer ही नहीं करता हूँ, सब के 4 या 4 के उपर के review है, तभी मैंने आपको refer किया है, चलिए देख लिजे, उसके बाद बताईएगा, आपको कौन सा लिया, आपने बताईए कि कमेंट करके, या कौन सा आपको पसंद है, वह भी कमेंट करके बताओ या, तो अभी पता तो चलेगा, कितने लोगों को कौन सा पसंद आरे, आपको laptop अच्छे लगे होंगे, जो काफी laptop आ आपको कौन सा लिप्टॉप चाहिए, उसके बाद ले सकते हो, चलो मिलते हैं इस वीडियो से आपको बहुत कुछ help मिला होगा, तो प्लीज जो help मिला है, उसके लिए काम कर दो, क्या है आपको share button है, 10-15 फ्रेंट तक share कर दो, अगर आपको अच्छा लगा हो, कि हाँ, सन्न सन्ने बताया, तो इतना help कर दो यार, तो बेटर रहेगा, फिराल आप लोग इतना कर चुके हो, कि 11,000 की family कर चुके हो, मैंने कभी सोचा नहीं था, जब मैं 11 subscriber थे, तब भी मैं वैसे ही पढ़ाता था, और 11,000 होगे, पता नहीं कब कहां पहुचेगे, अब आप लोगों ज होचता है, कोई प्रॉलम नहीं मैं काम करता रहूंगा, जा 20-25 पहुचेगे, क्यों मुझे बता है, 25-25 यार बढ़ते हैं, 5-5,000,000,000 में पहुचेगे, जै हिन, जै भारत, साथी साथ, यहाँ पर कमेंट करो, आपको किसी लैप्टॉप में कोई प्रॉलम आई, या अपने जो लैप्टॉप चला है, उसमें से कौन सा आपको अच्छा दिखा, तो आपके भी व्यूज सेयर हो जाएंगे, यार कि ठीक है, उन्होंने अपना प्रेटिकल एक्सपिरियंस सेयर किया, मुझे मज़ा आता प्रेटिकल एक्सपिरियंस, मैंने भी प्रेटिकल एक्सपिरि प्रेटिकल एक उरकी कौन सेयर कैसा कि भीरिकल एक्सपिर नह को सेयर हो खकल एक्सपिरिकल्ण State